Welcome back again in this channel. Basically, we are just going to start the KVS preparation, KVS PGT, and we will cover 11th and 12th CBSE NCERT books. हम सारी NCERT की जो NCERT की जो बुक्स हैं, prose, poetry as well as the snapshots, तीनों ही कवर करेंगे। And this is the first chapter we have taken from the prose, the portrait of lady. ये जो स्टोरी है ये खुशवंत सिंह ने लिखी है। Basically we will just cover in this story in a very simple manner. Hindi में हम कवर करेंगे। Khushwant Singh is the Indian writer and his journey is started from 1915 to 2014। इसका मतलब उसका जो जन्म है वो 1915 से 2014 उसकी डेथ हुई थी। और वो जो बॉर्न हुए थे वो पंजाब में, पंजाब में एक हल्दाली, पंजाब हल्दाली एक जगह है पंजाब में। जैसे हम बात करेंगे तो ये हल्दाली एक प्लेस है पंजाब में, यहाँ वो बॉर्न हुए थे। Another thing is now he is in Pakistan. एक चीज़ हमें इनके बारे में और याद करनी है, जब हम बात करेंगे राइटर की तो in 1947 when India got independence from the British Empire, तब ये डिवाइड इंडिया से डिवाइड होके कहाँ चले गए थे, पाकिस्तान चले। उन्होंने जो अपना करियर स्टार्ट किया था वो स्टार्ट किया था as a journalist. As a journalist उन्होंने अपना करियर स्टार्ट किया था, तो ये भी हम याद रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। Another point is All India Radio, उन्होंने जो करियर स्टार्ट किया था वो ऑल इंडिया रेडियो से स्टार्ट किया था। कब स्टार्ट किया था? 1954 एंड 1956। तो 1954 to 1956 he just started his career. Next thing we just remember it here only. तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। उन्होंने बहुत फेमस वर्क्स भी लिखे। उनका जो डेब्यू नॉवल था वो भी याद रखना है। उन्होंने एक फेमस डेब्यू नॉवल लिखा था, उनका जो फर्स्ट नॉवल कह सकते हैं हम, डेब्यू का मतलब होता है first, train to Pakistan. Train to Pakistan ये काफ़ी इंपॉर्टेंट राइटर है, इसलिए हम इसकी बायोग्राफी को भी कवर कर रहे हैं। ट्रेन टू पाकिस्तान जो उनका नॉवल है वो 1956 में लिखा गया था। Another thing is we just remember, उनकी बायोग्राफी में इतना सफिशियंट है। Now we are just moving towards the story. ये जो स्टोरी है basically the portrait of lady, ये जो स्टोरी आपको दिखाती है ये एक ऑटोबायोग्राफिकल नेचर में है। किस वे में लिखी गई है, तो क्वेश्चन आपसे अगर बनता है तो ये बनेगा किस वे में लिखी गई है, तो ये ऑटोबायोग्राफिकल नेचर के वे में लिखी गई है। मतलब ऑटोबायोग्राफिकल मतलब अपने उन्होंने पर्सनल व्यूज को इसके अंदर दिखाया है। Next thing we just remember it here only, जो खुशवंत सिंह है उन्होंने इसमें अपने ऑटोबायोग्राफिकल नेचर को दिखाया है लेडी के।
दूसरी चीज़ जो याद करने वाली है वो है the grandmother is portrayed as a caring, loving and the highly religious old lady. ये जो नैरेटर की अगर हम बात करते हैं, इसमें जो प्रोटागनिस्ट की बात करते हैं तो वो कौन है यहाँ पे, वो आपका माना जाएगा we just considering as a grandmother. Basically जो स्टोरी है वो ग्रैंड मदर की, अ, पूरी मेमोरी और ग्रैंड मदर का जो लव एंड अफेक्शन है वो सब इस स्टोरी के अंदर दिखाया है। अगर हम बात करते हैं बेसिकली जो स्टोरी है वो स्टार्ट होती है ग्रैंड मदर के, the grandmother is portrayed as a caring, loving and the highly religious lady. यहाँ पे जो ग्रैंड मदर है वो कैसी है, बहुत ही हाईली रिलीजियस लेडी है। और जो ऑथर है यहाँ पे वो बताता है कि ग्रैंड मदर जो है वो रिंकल्ड पड़े हुए हैं, उसके छोटे-छोटे रिंकल्स हैं आंखों के नीचे। और in the last twenty years that was extremely difficult to believe that she was young. और वो यहाँ पे बता रहा है कि जो लेडी है, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जो ग्रैंड मदर की, वो बीस साल पहले, ट्वेंटी इयर्स पहले की बात हो रही है, तो उस समय वो बहुत ही स्मार्ट और बहुत ही अच्छी दिखती थी, जो अभी आप उसको नहीं पहचान सकते हैं, मतलब अब उसके पूरी तरीके से रिंकल्स हो गए हैं। तो यहाँ पे कितने टाइम पहले की बात की है, ये क्वेश्चन याद करने वाला है। तो writer is just talking about it twenty years back. तो ये आपका एक और क्वेश्चन यहाँ बन जाता है। Another thing is she was short and the fat with hunch her back she humped. ये उनकी जो, अ, पर्सनल कोटेशन है किसके बारे में, ग्रैंड मदर के बारे में। वाइट ड्रेस पहनी हुई है उन्होंने, ये सारी चीज़ें ग्रैंड मदर के बारे में कौन बता रहा है, ऑथर बता रहा है। एक और चीज़ जो हमको यहाँ पे याद करने वाली है, basically a picture of the author grandmother hung on the wall. तो यो, ये एक जो पिक्चर है जिसको देख के ग्रैंड मदर की जो ऑथर डिक्टेट कर रहा है सारी बातें, वो एक पिक्चर को देख के कर रहा है। और जो पिक्चर है वो कहाँ टंगी हुई है, हंग ऑन द वॉल। तो आपसे क्वेश्चन ये बनता है कि जो ऑथर है वो किसके बारे में बात कर रहा है, ग्रैंड मदर के बारे में। और सेकंड थिंग, एक पिक्चर जो है, एक फ्रेम है जो कहाँ टंगा हुआ है, हंग ऑन द वॉल। तो ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे हो जाता है, ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आता है। And he had the turban his face on the board loosely lifted the cloth. And ये सारी चीज़ें वो किसके बारे में बता रहा है, ग्रैंड मदर के बारे में बता रहा है। अगर हम नेक्स्ट पेज पे जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं and express the pure white sincerity breathing peace in the contentment. यहाँ पे जो, अ, जब वो बीस साल पहले बहुत ही सुंदर दिखती थी, हर सिल्वर लैक वर स्केटर्ड, ये सारी बातें किसके बारे में बता रहा है ऑथर, ये बता रहा है आपके ग्रैंड मदर के बारे में। Next thing we just remember it here only. My grandmother always went to school with me because the school was attached to the temple. तो यहाँ पे जो ऑथर बता रहा है, author is also telling to the person कि जो मेरी ग्रैंड मदर है वो हमेशा मेरे साथ जाती थी। कहाँ जाती थी?
स्कूल मुझे ड्रॉप करने जब मैं स्कूल जाता था। और वो किस लिए जाती थी, क्योंकि जो स्कूल है वो टेंपल और स्कूल बिल्कुल पास पास में है, इसीलिए वो टेंपल जाती थी वहाँ पे और वहीं से मुझे साथ में ड्रॉप कर देती थी। तो एक और क्वेश्चन है यहाँ पे कि why the grandmother is just going to there only, because he just want to go to the temple also. The priest taught us the alphabet and the morning prayer while the children sat the rows either the side the Brandana singing the alphabet or the prayer or the chorus. My grandmother sat inside the reading scripture. तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन आपके लिए बनता है कि वो क्या वहाँ टेंपल में जाके क्या करती थी। तो she just talking about the scripture. यहाँ पे जो रीडिंग है, जो वहाँ पे रीडिंग करती थी वो किस पे, स्क्रिप्चर पे। तो ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से आ जाता है। Next thing we are just talking about it, when my parent were comfortably settled in the city. तो अगर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनता है कि उनके पेरेंट कहाँ पे सेटल्ड थे, क्यों वो ग्रैंड मदर के पास रहता था, because author parent is just settled in the city, that's why he just living with the grandmother only. And that was the turning point of his our friendship. Although we shared the same room, my grandmother no longer came to school with me. I used to go to the English school, uh, in a motor bus. अब वो बता रहा है यहाँ पे author is just talking about it कि अब ग्रैंड मदर मेरे साथ में नहीं आती हैं क्योंकि मैं अब बस से जाने लगा हूँ, और वो my grandmother no longer came school with me, इसीलिए वो मेरे साथ बस से नहीं आ सकती। I used to go an English school in a motor bus. There were no dogs in the street and she look took to feeding sparrows in the country yard of our city house. और अभी क्या है कि अब यहाँ पे कोई स्ट्रीट डॉग नहीं है जिसको वो खिलाएं, तो यहाँ पे वो क्या करती हैं, उसकी ग्रैंड मदर, ग्रैंड मदर ऑफ स्पैरोज को, जो कौए वगैरह होते हैं उनको यहाँ पे खाना खिलाती हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उसकी ग्रैंड मदर क्या करती थी, तो वो क्या करती थी, स्पैरोज को यहाँ पे खाना खिलाती हैं। अगर हम नेक्स्ट पार्ट की यहाँ पे बात करेंगे, As the year rolled, we solaced the each other for the some time. He continued wake up me and get me ready for the school. When I come back, she would ask me what the teacher had taught me. I would tell her English word and the little things of Western sense learning. Actually, the writer is just talking about the things कि जब मैं स्कूल जाता हूँ, अब मैं इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ता हूँ, grandmother is asking the things कि क्या हुआ स्कूल में, बट प्रॉब्लम इज दैट कि अब वो इंग्लिश वर्ड हैं और उनकी समझ में नहीं आते हैं। Western science, learning, law gravity, ये सारी चीज़ें अब ग्रैंड मदर की समझ में नहीं आती हैं। But this made her unhappy, और ये उनको एक तरीके से हैप्पीनेस नहीं देती हैं क्योंकि अब वो मुझको उस तरीके से नहीं समझा पाती जो मुझे वो बचपन में सिखाती थी। तो this is just love and affection towards the grandmother. And she could not help me with my lesson, और वो मेरे जो चैप्टर्स हैं, लेसन है, मेरी जो स्टडी है उसमें हेल्प नहीं कर पाती हैं। She did not believe in the things that taught in the English medium and was distressed, and they I announced that we were being given the music lesson. तो यहाँ पे to her the music and association it was a monopoly.
Basically the writer is just talking about it again and again, the things whatever it is happening there only. और यहाँ पे जो बात कर रहे हैं, when I went to the university I was given a room of my own, the common link friendship was snapped, my grandmother accepted her the seclusion with the resignation, she rarely left her the spinning wheel talk anyone. तो यहाँ पे जब राइटर है, राइटर अपनी यूनिवर्सिटी में स्टडी करने के लिए चला जाता है, जब वो वापस आता है तो वो देखता है क्या यहाँ पे, when I decided to go abroad for the further study I was sure my grandmother would be upset. यहाँ पे वो सोच रहा है कि जब मैं बाहर स्टडी के लिए जाऊँगा, अब्रॉड चला जाऊँगा, तो मेरी ग्रैंड मदर डेफिनेटली क्या होंगी, अपसेट होंगी। I would be away for a five years, और मैं वहाँ से कितने साल के लिए वो बाहर गया, वो पाँच साल के लिए यहाँ पे बाहर गया है अब्रॉड। तो ये भी एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। And at her age one the could never tell, but my grandmother could see she was not even the sentimental. अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जब वो बाहर गया था क्या उसकी ग्रैंड मदर सेंटिमेंट हुई थी? No, she was not sentimental. This is also be another question. She came to leave me at the railway station, वो छोड़ने आई थी उसको, but did not talk to show any emotion, वो कोई भी उनने इमोशन नहीं दिखाया था। यहाँ पे लव एंड अफेक्शन की बात हो रही है, लेकिन वो इसको ट्रेन में छोड़ने आई है, but she is not showing any kind of emotion to the author. Her lips moved in prayer, उसके जो ग्रैंड मदर के जो लिप्स हैं वो क्या प्रेयर कर रहे हैं। Her mind was lost in a prayer, her fingers were busy telling to the beats of her rosary, silently she kissed my forehead. अब ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कहाँ पे, अ, उसकी ग्रैंड मदर ने किस किया, whenever she just left the author, और उन्होंने उसके फोरहेड पे किस किया। उसके बाद में नेक्स्ट पार्ट की अगर हम बात करते हैं तो this is the first part, next part we will cover in next video. Thank you so much. If you love the video please put it in the comment box if you want a next video. Thank you so much.